बलदमजार जिला के नगरपंचायत भडगाओं के अंग्रेजी सराब दुकान के करमचारी मन उपर धारदार तंगिया और डंडा ले वार करें के मामला आग हुआ है हरी प्रसाद यादाओ और अखरसाथी अनिल बगेल रात के भठी ला बंद करके सराब के पैसाला लेके थाना जमा करे बर जात रहें बठी लेक उस दुरिया मा अग्याद बदमास्मन रकम लूटे के फिराग ले डंडा और तंगिया ले वार कर दिंग तंगिया के वार ले हरी यादो बुरा तरह ले लहू लुहान हो गई हमला के बाद भठी के अउँ अन्य कर्मचारी ला फोन कर बुलाए गई तब तक अज्यात हमला वर रकम छोड़के फरार होगे रहे इस घटना के तुरंद बाद घायल हरी यादो ला इलाज बर विलाईगर स्वास्ते के इंदर ले जाये गई जहां प्रात्मिक उप्चार कर गंभीर हालत ला दिखत हुए बिलास्पूर रिफर कर दे गई उहें इलाज के दोरां डाक्टर के द्वारा जेवनी आखी के रोशन के हैं और नई पकड़े के स्थिति मां आंदोलन करे के बात कहे गए हैं पुलिस आरूपी के खोजबीन मां लगे हुए है कि इनांग 18-18 को हरी प्रसाद सुपरवाजार और मल्टी वर्ता अनिल बखेल दोनों रात्री 10 बजे दुखान बन कर रकम लेकर वापस आ रहे थे हरी प्रसाद यादो मोपरसाइटी चला रहा था जो अपने पीछे पिट्टू बेग में रखा था रकान 6,000 रुप्या और यह पीछे बैठा था जैसी कालिज भाटर ट्रणिंग के पास आये तो बाड़ी स्लो होने पे मोटर साइटी स्लो होने पे कोई अग्यात 21 को मारने कुछिस किये अनिल को पीछे बैठा था तो दाहिने करवाट हुआ वो दाहिने करवाट हो तो उसके कि अनिल के पेश करने पर जब्त किया गया तंगिया और मौपा घटना इस तल पर दो जोड़ी चपल मिला है सासन के निर्देशा नुसार सास्की मदललाल सुक्ल महाविद्यालय सीपत मा सद्भावना दिवस मा कायरेक्रम आयोजित करेगेज